हेलो दोस्तों, टारगेट विद लक्ष्य की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो p block के तत्व के इस लेक्चर में आज आप पढ़ेंगे ओजोन बनाने की औद्योगिक विधि। इसके पहले लेक्चर में आपको ओजोन बनाने की दो प्रयोगशाला विधियों के बारे में बताया गया था, जिसमें आपको सीमेन ओजोनाइजर, इसके अलावा ब्राडी ओजोनाइजर के बारे में बताया गया था। आज हम लोग इसमें औद्योगिक विधि यानी कि सीमेन और हाल्स के ओजोनाइजर के बारे में पढ़ेंगे। तो इसके बारे में समझने के लिए पहले आप इसका फिगर देख लीजिए, आपको फिगर किस प्रकार से बनाना है, इसके अलावा उस फिगर की सहायता से आपको विधि किस प्रकार से लिखना है। तो इसके लिए पहले आप इसका फिगर ध्यान दीजिए कि किस प्रकार से आप इसका फिगर जो है तैयार करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, इसमें जो है लोहे का एक बड़ा बॉक्स होता है। अब ध्यान दीजिए, इसमें इसमें सबसे पहले आपको लोहे का एक बड़ा बॉक्स बनाना है इस प्रकार से। ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये जो है इसमें एक लोहे का बड़ा बॉक्स हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें चार नलियाँ इस प्रकार से लगी होंगी, यहाँ पर ये हो जाएंगी, इसके अलावा यहाँ पर होगी और एक नली यहाँ पर भी लगी होगी। इस प्रकार से इसमें चार नलियाँ लगी होंगी। तो ये जो है यहाँ पर सबसे पहले इसमें जो है लोहे का एक बड़ा बॉक्स होता है, जिसके पेंदे में जो है कांच की एक कुचालक प्लेट लगी होती है, यानी कि इसका जो पेंदा है इसमें यहाँ पर जो है कांच की एक प्लेट लगी होगी इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपको बताया गया कि ये जो है लोहे का एक बड़ा बॉक्स है, आप लिख सकते हैं लोहे का बॉक्स, या फिर आप इसे बक्सा भी लिख सकते हैं। तो लोहे का ये हो गया बॉक्स, ये यहाँ पर जो है कांच की एक कुचालक प्लेट हो गई। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कांच की प्लेट इस प्रकार से। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये बॉक्स होता है इसमें जो है कांच की जो है, याद रखिएगा, इसमें जो है कांच की बेलनाकार नलियाँ होती हैं, कांच या फिर बोल सकते हैं पार्सलिन। अब ध्यान दीजिए, इसमें जो है कई बेलनाकार नलियाँ होंगी इस प्रकार से। ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये हो जाएगी। इसी प्रकार यहाँ पर भी एक बेलनाकार नली होगी इसमें, इस प्रकार से जो है इसमें कांच की बेलनाकार नलियाँ होती हैं। और यहाँ पर जो बेलनाकार नलियाँ होती हैं इसमें जो है एल्यूमिनियम की छड़ें लगी होती हैं। अब ध्यान दीजिए, इसमें जो है एल्यूमिनियम की छड़ें लगी होंगी इस प्रकार से, यहाँ पर होगी। इसी प्रकार से एक एल्यूमिनियम की छड़ यहाँ पर भी लगी होगी इस प्रकार से। तो ये जो है यहाँ पर एल्यूमिनियम की एक छड़ हो जाएगी इस नली में, और दूसरी एल्यूमिनियम की छड़ यहाँ पर हो जाएगी। तो ये जो छड़ लगी होती है, ये ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये इलेक्ट्रोड का कार्य करती है, यानी कि दोनों छड़ें जो है यहाँ पर इलेक्ट्रोड का कार्य करती हैं। इसके अलावा ये जो उपकरण होता है इसको ठंडा करने के लिए जो है इसमें जल प्रवाहित किया जाता है, यानी कि इसमें जो है इसे ठंडा करने के लिए हम लोग जल प्रवाहित करते हैं यहाँ पर ध्यान दीजिए, इस प्रकार यहाँ से जल प्रवाहित किया जाता है, इधर से यहाँ पर बाहर निकलता है। अब ध्यान दीजिए, इस प्रकार से इन्हें ठंडा करने के लिए जो है इसमें जल प्रवाहित किया जाता है। यहाँ पर ये यहाँ पर जो है इसमें जल होगा इसे ठंडा करने के लिए, इस प्रकार से यहाँ पर ये हो जाएगा जल। तो यहाँ से जल प्रवाहित होता है, यहाँ से बाहर निकलता है। तो इसे ठंडा करने के लिए जो है इसमें हम लोग जल प्रवाहित करते हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये नीचे वाला सिरा है इसमें से हम लोग यहाँ पर जो है शुष्क ऑक्सीजन इसमें प्रवाहित करते हैं। यहाँ से जो हम लोग शुष्क ऑक्सीजन प्रवाहित करते हैं और नीरो विद्युत विसर्जन भी प्रवाहित करते हैं, जिससे ऑक्सीजन का कुछ हिस्सा जो है वो ओजोन में बदल जाता है। और जब कुछ हिस्सा ओजोन में बदल जाता है तो जो ओजोनीकृत ऑक्सीजन होती है वो यहाँ से बाहर निकलती है। यहाँ पर आप इसमें लिखेंगे ओजोनीकृत ऑक्सीजन, तो जो ओजोनीकृत ऑक्सीजन होती है वो यहाँ से बाहर निकलती है। इसमें जो है लगभग पाँच से दस प्रतिशत तक ओजोन उपस्थित होती है। तो इस प्रकार से आपको जो है इसका फिगर तैयार करना है। आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। ये यहाँ पर जो है कांच की नली होती है, कांच की नली, इसके अंदर जो लगी हुई है ये एल्यूमिनियम की छड़ होती है। तो यहाँ पर आप इसे भी बता सकते हैं एल्यूमिनियम की छड़। इसके अलावा ये जो दो तार होते हैं ये प्रेरण कुंडली से जोड़ दिए जाते हैं। यहाँ पर इन्हें भी आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं प्रेरण कुंडली को, प्रेरण कुंडली को इनको प्रेरण कुंडली से जोड़ा जाता है। इसके अलावा यहाँ से ओजोनीकृत ऑक्सीजन बाहर निकलती है, यहाँ से जल प्रवाहित होता है, यहाँ से जल बाहर निकलता है और यहाँ से जो है शुष्क ऑक्सीजन प्रवाहित की जाती है। तो अब एक बार आप फिर से ध्यान दीजिए किस प्रकार से आपको इसके बारे में बताना है। सबसे पहले इसमें आप बताएंगे इस उपकरण में लोहे का एक बड़ा बॉक्स होता है जिसके पेंदे में जो है कांच की एक कुचालक प्लेट लगी रहती है। इस कांच की प्लेट पर जो है कांच या फिर आप बता सकते हैं पार्सलिन की जो है कई बेलनाकार नलियां टिकी रहती हैं और इन नलियों में जो है एल्यूमिनियम की छड़ें लगी रहती हैं जो कि इलेक्ट्रोड का कार्य करती हैं। और उपकरण को ठंडा करने के लिए नलियों के चारों तरफ जो है ठंडा जल प्रवाहित किया जाता है और उपकरण के निचले भाग से शुष्क ऑक्सीजन और आप बताएंगे नीरो विद्युत विसर्जन जो है प्रवाहित करते हैं, जिससे ऑक्सीजन का कुछ भाग जो है वो ओजोन यानी कि ओ थ्री में बदल जाता है और प्राप्त ओजोनीकृत ऑक्सीजन में जो है पाँच से दस प्रतिशत तक ओजोन जो है उपस्थित होती है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिखना है। तो अब ध्यान दीजिए, तो वही यहाँ पे लिखा गया है कि इस विधि से यानी कि सीमेन और हाल्स के ओजोनाइजर विधि से ओ थ्री का औद्योगिक निर्माण किया जाता है। उपकरण में लोहे का एक बड़ा बॉक्स होता है जिसके पेंदे पर कांच की कुचालक प्लेट लगी रहती है। इस कांच की प्लेट पर कांच या फिर पार्सलिन की कई बेलनाकार नलियां टिकी रहती हैं। इन नलियों में एल्यूमिनियम की छड़ें जो है वो लगी रहती हैं, जो इलेक्ट्रोडों का कार्य करती हैं। उपकरण को ठंडा करने के लिए नलियों के चारों तरफ जो है ठंडा जल प्रवाहित किया जाता है। उपकरण के निचले भाग से शुष्क ऑक्सीजन जो है प्रवाहित की जाती है और नीरव विद्युत विसर्जन प्रवाहित करते हैं। ऑक्सीजन का कुछ भाग जो है ओ थ्री में बदल जाता है, ओ थ्री यानी कि ओजोन में बदल जाता है और प्राप्त ओजोनीकृत ऑक्सीजन में जो है पाँच से दस प्रतिशत तक ओजोन यानी कि ओ थ्री उपस्थित होती है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसके बारे में बताएंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इसके भौतिक गुण यानी कि इसके कौन-कौन से भौतिक गुण हैं। तो पहले तो याद रखिएगा कि ओजोन जो है ये नीले रंग की एक विषैली गैस है। तो आप बता सकते हैं इसमें कि शुद्ध ओजोन, शुद्ध ओजोन यानी कि ओ थ्री नीले रंग की विषैली गैस है, नीले रंग की विषैली गैस है। इसके अलावा आप बता सकते हैं इसमें, इसमें जो है मछली जैसी गंध आती है। ये भी आप बता सकते हैं कि इसमें मछली जैसी गंध आती है, आती है। इसके अलावा यह जो है वायु से लगभग एक दशमलव छः गुना भारी होती है। तो आप बता सकते हैं कि यह वायु से लगभग एक दशमलव छः गुना भारी होती है, भारी होती है। इसके अलावा आप बता सकते हैं कि इसको ठंडा करने पर जो है नीले रंग का द्रव प्राप्त होता है, जिसका क्वथनांक याद रखिएगा, इसको अगर हम लोग ठंडा करेंगे तो ठंडा करने पर याद रखिएगा नीले रंग का द्रव प्राप्त होता है, जिसका क्वथनांक जो होता है वो होता है माइनस एक सौ बारह दशमलव चार डिग्री सेंटीग्रेड। याद रखिएगा अगर इसको हम लोग ठंडा करेंगे तो नीले रंग का द्रव प्राप्त होगा जिसका क्वथनांक होगा माइनस एक सौ बारह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस। और अगर ज़्यादा ठंडा कर देंगे तो ज़्यादा ठंडा करने पर नीले रंग का ठोस प्राप्त होता है। याद रखिएगा अगर ठंडा करेंगे तो नीले रंग का द्रव प्राप्त होगा जिसका क्वथनांक कितना होगा माइनस एक सौ बारह दशमलव चार डिग्री सेंटीग्रेड। अगर और अधिक ठंडा कर देंगे तो फिर नीले रंग का ठोस प्राप्त होता है और ठोस ओजोन जो है वो विस्फोटक होता है, यानी कि ठोस ओजोन जो है विस्फोटक है, यह भी आप बता सकते हैं। इसके अलावा बता सकते हैं कि यह जो है प्रतिचुंबकीय है, याद रखिएगा यह प्रतिचुंबकीय है, प्रतिचुंबकीय चुंबकीय है। तो इस प्रकार आप इसके भौतिक गुण बता सकते हैं। अब इसके बाद ध्यान दीजिए रासायनिक गुण। तो सबसे पहले अपघटन। तो याद रखिएगा जो ओजोन गैस है अगर इसको हम लोग गर्म करते हैं तो गर्म करने पर ये ऑक्सीजन में यानी कि O2 में जो है अपघटित हो जाती है। जैसे कि ध्यान दीजिए यहाँ पर ओजोन है यानी कि O3, जब इसको हम लोग गर्म करते हैं तो गर्म करने पर ये जो है यहाँ पर O2 यानी कि ऑक्सीजन में अपघटित हो जाती है। लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा अगर इसको हम लोग 300 डिग्री सेल्सियस, याद रखिएगा अगर इसे हम लोग 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो ये जो है पूर्ण रूप से ऑक्सीजन में अपघटित हो जाती है। ये आप लोग याद रखेंगे, अगर ओजोन को हम लोग 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो ये पूर्ण रूप से जो है ऑक्सीजन यानी कि O2 में अपघटित हो जाएगी। और यहाँ पर अपघटन के लिए जो उत्प्रेरक कार्य करेंगे, याद रखिएगा अपघटन में जो उत्प्रेरक कार्य करेंगे वो हो सकते हैं आपके Ag यानी कि सिल्वर, PT, इसके अलावा MnO2, ये यहाँ पर जो है उत्प्रेरक कार्य करेंगे। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि ओजोन जो है इसे गर्म करने पर ये O2 में अपघटित हो जाती है। अगर इसे हम लोग 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म कर देंगे तो ये पूर्ण रूप से जो है O2 यानी कि ऑक्सीजन में अपघटित हो जाएगी। और अपघटन के लिए जो उत्प्रेरक कार्य करेंगे उसमें आपका Ag यानी कि सिल्वर, इसके अलावा PT यानी कि प्लेटिनम और यहाँ पर MnO2, तो ये यहाँ पर जो है उत्प्रेरक का कार्य करेंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए ऑक्सीकरण गुण। ऑक्सीकरण में ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो नाइट्राइट होता है, नाइट्राइट का जो है यहाँ पर नाइट्रेट में ऑक्सीकरण हो जाता है। यानी कि अगर आप लिखना चाहें तो आप इसमें बता सकते हैं कि नाइट्राइट, याद रखिएगा नाइट्राइट का नाइट्रेट में ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। तो याद रखिएगा जो नाइट्राइट होता है उसे ओजोन जो है नाइट्रेट में ऑक्सीकरण कर देता है। जैसे कि ध्यान दीजिए यहाँ पर नाइट्रेट लेते हैं हम लोग N A N O two, तो जब यहाँ पर ये ओजोन से क्रिया करेगा तो इसका ऑक्सीकरण हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा नाइट्रेट यानी कि N A N O three इस प्रकार। और इसके अलावा यहाँ पर बच जाएगा ओ टू। ध्यान दीजिए एक ऑक्सीजन इसमें आ गया तो यहाँ पर ये बन जाएगा एन ओ थ्री। यहाँ पर तीन थे, अब यहाँ पर कितने बचेंगे दो। तो इस प्रकार यहाँ पर जो ये नाइट्राइट था ये नाइट्रेट में ऑक्सीकरण हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए अगर आप दूसरा बताना चाहें तो आप बता सकते हैं यहाँ पर जो आर्सेनाइट होता है, यानी कि अगर आप लिखेंगे यहाँ पर तो आप बता सकते हैं कि आर्सेनाइट जो होता है इसका आर्सेनेट में ऑक्सीकरण हो जाता है। आर्सेनाइट का आर्सेनेट में, जैसे कि आर्सेनाइट यहाँ पर हम लोग लेते हैं मान लीजिए N A three A S O three, अगर इसका यहाँ पर हम लोग ऑक्सीकरण कराएंगे तो आर्सेनाइट जो है ये आर्सेनेट में, यानी कि यहाँ पर बन जाएगा N A three A S O four. ध्यान दीजिए यहाँ पर थ्री था, एक ऑक्सीजन इसमें आ गया, तो यहाँ पर कितना बचा ओ टू। तो इस प्रकार जो आर्सेनाइट होता है ये आर्सेनेट में जो है ऑक्सीकरण हो जाता है। इसके अलावा ध्यान दीजिए आप बता सकते हैं यहाँ पर सिल्वर, यानी कि ए जी का जो है ए जी टू ओ में ऑक्सीकरण हो जाता है। जैसे कि ध्यान दीजिए मान लीजिए सिल्वर है ए जी, जब यहाँ पर ये ओजोन से क्रिया करेगा तो ये जो है ए जी टू ओ में ऑक्सीकृत हो जाता है। ध्यान दीजिए यहाँ पर ए जी टू, इसके अलावा ओ एक ऑक्सीजन इसके साथ आ गया, तो यहाँ पर अब कितना बच जाएगा ओ टू, इतना हुआ। अब ध्यान दीजिए इसे यहाँ पर संतुलित करने के लिए यहाँ पर टू लग जाएगा, तो यहाँ पर ए जी टू, इसके अलावा ऑक्सीजन ध्यान दीजिए यहाँ पर तीन थे, यहाँ पर भी तीन हो जाएंगे। इस प्रकार आप इसे संतुलित कर सकते हैं। इसी प्रकार एच जी का जो है एच जी टू में याद रखिएगा एच जी जो होता है इसका जो है एच जी टू ओ, इसे हम लोग बोलते हैं मर्क्यूरस ऑक्साइड, यानी कि मर्क्यूरी का जो है मर्क्यूरस ऑक्साइड में ऑक्सीकरण हो जाता है। जैसे कि क्रिया कराएंगे तो आप इसमें बता सकते हैं H G plus O three, same इसी प्रकार से जैसे ए जी से कराई गई थी उसी प्रकार आप एच जी से जब कराएंगे तो यहाँ पर बनेगा H G two O plus O two, और इसे भी संतुलित करने के लिए यहाँ पर टू लग जाएगा। तो इस प्रकार जो है ऑक्सीकरण की अभिक्रियाएं इसमें होती हैं। इसके बाद ध्यान दीजिए ओजोनाइडो का बनना, याद रखिएगा यहाँ पर जो ओजोन है ये एथिलीन, इसके अलावा एसिटिलीन, बेंजीन आदि जितने भी असंतृप्त कार्बनिक यौगिक हैं इनके साथ क्रिया करके जो है योगात्मक यौगिक बनाती है, और जो यहाँ पर ये योगात्मक यौगिक बनता है उसे हम लोग बोलते हैं ओजोनाइड। जैसे कि ध्यान दीजिए यहाँ पर मान लीजिए हम लोग लेते हैं सी एच टू और सी एच टू, इस प्रकार से अगर इसकी हम लोग क्रिया करा दें यहाँ पर ओजोन से तो यहाँ पर बनता है योगात्मक यौगिक। ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ये लिखा गया है सी एच टू, आप चाहे तो इसे ऐसा भी लिख सकते हैं एच टू सी। ध्यान दीजिए सी एच टू था, इसे आप चाहे तो लिख दीजिए एच टू सी, यानी कि ध्यान दीजिए अब यहाँ पर अगर इसे आप बनाएंगे तो इस प्रकार लिखिए एच टू सी, इसके अलावा सी एच टू इतना हो जाएगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड था तो अब ध्यान दीजिए ओ थ्री है तो एक ऑक्सीजन, इसी प्रकार यहाँ पर ये दूसरा ऑक्सीजन और ये तीसरा ऑक्सीजन। तो इस प्रकार यहाँ पर जो ये बनेगा इसे हम लोग बोलते हैं योगात्मक यौगिक, यानी कि जो बनता है इस योगात्मक यौगिक को हम लोग बोलते हैं ओजोनाइड। याद रखिएगा इससे बोला जाता है ओजोनाइड। तो ये आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर। अब इसके बाद ध्यान दीजिए उपयोग, यानी कि ओजोन का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। तो सबसे पहले तो याद रखिएगा इसका उपयोग जो है जीवाणुनाशक के रूप में करते हैं। तो आप इसमें बता सकते हैं कि ओजोन का उपयोग जो है जीवाणुनाशक के रूप में किया जाता है, जीवाणुनाशक के रूप में। इसके अलावा बता सकते हैं वायु को शुद्ध करने में भी इसका उपयोग करते हैं। तो इसमें आप बता सकते हैं वायु को शुद्ध करने में। इसके अलावा बता सकते हैं भोज्य पदार्थों को सड़ने से बचाने में। तीसरा आप इसमें बता सकते हैं भोज्य पदार्थों को सड़ने से सड़ने से बचाने में। इसके अलावा इसमें बता सकते हैं ये प्रबल ऑक्सीकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है। जैसे कि अभी आपने इसके ऑक्सीकरण गुण देखा, उसी प्रकार आप बता सकते हैं ये जो है प्रबल ऑक्सीकारक के रूप में। इसके अलावा इसमें बता सकते हैं कृत्रिम रेशम और कपूर बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। आप बता सकते हैं इसमें कृत्रिम रेशम और कपूर बनाने में, कपूर बनाने में इसका उपयोग करते हैं। इसके अलावा अगर आप बताना चाहें तो विरंजक के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। आप बता सकते हैं इसमें विरंजक के रूप में इसका उपयोग करते हैं, यानी कि तेल, मोम, हाथी, दांत, कपड़ों आदि का रंग उड़ाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा बता सकते हैं कार्बनिक यौगिकों में जो है युग्म व त्रिक बंधों की स्थिति ज्ञात करने में इसका उपयोग करते हैं। तो इस प्रकार आप इसके उपयोग बता सकते हैं। तो बाकी के टॉपिक्स मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।